Hello everyone, Noteskarts में आप सभी लोगों का स्वागत है और आज हम डिस्कशन करने वाले हैं tissue के बारे में। इससे पहले हमने tissus के पिछले लेक्चर में समझा था कि introduction of the tissue, tissue के क्लासिफिकेशन और बेसिकली epithelial tissus के बारे में हमने समझा था। तो I hope आप सभी लोगों को फर्स्ट लेक्चर समझ में आया होगा। तो चलिए हम tissus का सेकेंड लेक्चर स्टार्ट करते हैं। इसमें बेसिकली हम Connective tissues के बारे में स्टार्ट करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को रिवाइज कर लेते हैं जो कि हमने फर्स्ट लेक्चर में पढ़ा था। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। Important point, study of tissue is called histology, यानी कि tissue की स्टडी को हम क्या बोलते हैं, हिस्टोलॉजी बोलते हैं। The word histology was given by Meyer eighteen ninety one, यानी कि हिस्टोलॉजी टर्म को सबसे पहले मेयर साइंटिस्ट ने अठारह सौ इक्यानवे में दिया था। Father of histology is Marcello Malpighi, और फादर ऑफ हिस्टोलॉजी कौन था, मार्सिलियो मालपीगी जी थे। The term tissue was coined by the Bichat, और सबसे पहले जो टर्म tissue था उसे बिचेट बिचेट ने दिया था। तो ये सारी चीज़ें थी जो कि इंपॉर्टेंट पॉइंट थी जो कि हमने एक बार रिवाइज कर लिया है। तो चलिए हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और इसमें जानेंगे Connective tissues के बारे में। Connective tissues बेसिकली होता क्या है? Connective tissue is the type of the primary tissue which provide the binding and the supportive function and provide the framework of the body. सबसे पहली बात, Connective tissues क्या करता है, फ्रेमवर्क प्रोवाइड कराता है। हमारी बॉडी का जो ढांचा होता है वो किसके थ्रू होता है, तो Connective tissues के थ्रू ही हमारा बॉडी का फ्रेमवर्क बनता है। इसके अलावा ये क्या होता है, प्राइमरी tissue होता है, और इसके अलावा बाइंडिंग एंड सपोर्टिव, यानी कि यह हमारे एक tissus को दूसरे tissus के साथ बाइंडिंग का काम कौन करता है, तो Connective tissues का काम करता है, और सपोर्टिव का भी काम करता है कौन, Connective tissue. तो ये सारे इसके क्या है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं Connective tissues के बारे में। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे, in all connective tissue except blood the cell secreted fibres provide strength, elasticity and flexibility to the tissue. यानी अगर सभी Connective tissue में बात करेंगे, Connective tissue में आगे अगर हम पढ़ेंगे बहुत सारे Connective tissues होते हैं, उसमें अगर ब्लड को छोड़ दिया जाए तो सारे के सारे Connective tissues क्या फाइबर सिक्रीट करते हैं, और वो फाइबर मिलके हमें क्या प्रोवाइड स्ट्रेंथ, यानी स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं, इलास्टिसिटी प्रोवाइड कराते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड कराते हैं हमारे tissus को। ठीक है, तो ये हो गया। यानी कि याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ब्लड को छोड़ के जितने भी Connective tissue होते हैं ये सारी चीजें काम करते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें, these cells also secrete modified polysaccharides which accumulates between the cell and fibers and act as a matrix ground substances। और जो ये सेल होती हैं, यानी कि जो ये tissue होते हैं ब्लड के अलावा जितने भी tissue होते हैं वह क्या क्या सिक्रीट करते हैं, तो पॉलीसेकेराइड सिक्रीट करते हैं। पॉलीसेकेराइड की सिक्रीट करते हैं जो कि एक तरह से मैट्रिक्स का काम करता है। और मैट्रिक्स का बेसिकली काम क्या होता है, तो एक tissus को दूसरे tissus के साथ ज्वाइंट रखने का काम करना है, यानी कि उसमें जंक्शनिंग का काम करता है। जंक्शन आप लोगों ने पढ़ा था एक पिछले लेक्चर में सेल के कि जंक्शन के बारे में क्या था। तो ये चीज़ें किस में होती है परफॉर्म, तो मैट्रिक्स में होती है। और ये मैट्रिक्स कौन बनाता है, तो जो Connective tissues की जो सेल्स होती हैं वो बनाती हैं। ठीक है, नेक्स्ट अगर बात करें, Connective tissue is the most abundant and the widely distributed in the body of multicellular organism. जो connective tissue होता है मोस्ट अबंडेंट हमारे बॉडी में फैला हुआ है, सबसे ज़्यादा जो connective tissue पाया जाता है वो क्या है, connective tissue होता है, ठीक है। और widely distributed in the body, और हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा ही डिस्ट्रीब्यूट हुआ हुआ है, ठीक है। तो ये connective tissue होता है, connective tissue का इंट्रोडक्शन होता है। और ये इसका डायग्राम, ये इसका डायग्राम होता है। ऐसे connective tissue की लेयर होती है जो एक दूसरे को क्या करता है, कनेक्ट किए हुए होता है, ठीक है। ये connective tissue का डायग्राम है। तो I hope आप सभी लोगों को connective tissue समझ में आया होगा। ये इंट्रो इंट्रो था connective tissues का। आगे हम इसको फर्दर डिवाइड करते हैं connective tissues क्या होते हैं। तो connect to a can be divided into the following, यानी कि connective tissue होगा, connective tissue can be divided into following groups: areolar tissue, दूसरा adipose tissue, third fibrous tissue, elastic tissue, fifth आता है लिम्फेटिक टिश्यू, सिक्स्थ आता है reticular tissue, seventh cartilage, eighth bone और ये ब्लड और लिम्फ। यानी कि ये टोटल टेन टाइप्स के टिश्यू connective tissues हैं जो कि इसमें फर्दर डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एरियोलाई tissus के बारे में। एरियोलाई टिश्यू क्या होता है? It consist loosely woven tissue and the usually present throughout the body. These are present in the subcutaneous submucosa between the muscle and nerves, ठीक है। ये जो होता है लूजली अरेंज टिश्यू होता है। एरियोलर टिश्यू जो क्या होता है, ये लूजली अरेंज टिश्यू होता है। और ये कहाँ पे पाया जाता है, इसका लोकेशन कहाँ पे होता है, तो बेसिकली ये जो हमारी स्किन होती है, स्किन के नीचे पाया जाता है, यानी सबक्यूटेनियस लेयर होती है उसमें प्रेजेंट होता है, ठीक है। बिटवीन मसल्स एंड नर्व्स, यानी कि मसल्स और नर्व्स में के बीच में क्या होता है, पाया जाता है। कौन सा है ये, एरियोलाई टिश्यू होता है। तो सबसे पहले एरियोलाई टिश्यू, एरियोलाई टिश्यू पढ़ लिए। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं एडिपोज टिश्यू। एडिपोज टिश्यू क्या होता है? They are also known as dosing tissue and present in the subcutaneous tissue, mesentery, omentum, E T C, ठीक है। These are known as dosing tissue. इसे क्या बोलते हैं, डोजिंग टिश्यू बोलते हैं। डोजिंग tissus का मतलब क्या होता है, डोज को इकट्ठा करना, यानी कि किसी कंटेंट को इकट्ठा करने वाला डोजिंग टिश्यू। यानी कि हम क्या डोज लेते हैं, यानी कि हम बेसिकली फूड लेते हैं, फूड को इकट्ठा करने का जो काम होता है उसे क्या बोलते हैं, डोजिंग टिश्यू बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं हम, डोजिंग टिश्यू बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं। They usually contain cell containing free fat inside the cell. The cell are generally large rounded or oval in shape. यानी कि they usually contain cell, यानी कि इनकी जो सेल होती है एडिपोज टिश्यू में जो सेल्स होती है वो क्या फैट को इनसाइड स्टोर करती है। हमने अभी आपको बताया था डोजिंग टिश्यू है, तो डोजिंग टिश्यू का मतलब ये क्या, अपने सेल के अंदर फैट को स्टोर करेगा, ठीक है। The cell are generally large rounded or oval in shape. तो जो सेल होती है वो राउंडेड होती है और ओवल इन शेप होती है। नेक्स्ट पॉइंट अगर पढ़ें तो adipose tissue present the organ from injury and give shape to limbs, store the energy and regulate the body temperature.
एडिपोज टिश्यू कहाँ, ऑर्गन जहाँ पे इंजरी होती है, यानी कि जहाँ पे इंजरी होती है वहाँ पे एडिपोज टिश्यू प्रेजेंट होता है, यानी कि ये भी स्किन के नीचे ही प्रेजेंट होता है, बेसिकली बहुत ज़्यादा स्किन के नीचे भी प्रेजेंट होता है और ऑर्गन्स में भी डिस्ट्रीब्यूट होता है। एडिपोज टिश्यू जो होता है ऑर्गन में भी डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो यह जहाँ पे इंजरी होती है वहाँ पे प्रेजेंट होता है। और हमें क्या शेप टू the limbs, और जो हमारे लिम्स होते हैं, लिम्स मतलब हाथ पैर जो हमारे लिम्स हैं उसको ये प्रोवाइड कराता है, शेप शेप प्रोवाइड कराता है। इसके अलावा store the energy and regulate the body temperature, और एनर्जी स्टोरिंग का काम कौन करता है, तो एडिपोज टिश्यू काम करता है। और इसके अलावा बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करने का काम करता है। ठीक है, ये हो गया एडिपोज tissus के बारे में, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टिश्यू है। नेक्स्ट अगर बात करें फाइब्रस tissus के बारे में, fibrous tissue is also known as the white fibrous tissue and they are composed of the mainly white fibre of the collagen cells like the fibroblast, histiocytes, basophils, mast cell. यानी कि फाइब्रस टिश्यू किसे क्या बोलते हैं, व्हाइट फाइब्रस टिश्यू बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं, व्हाइट फाइब्रस टिश्यू बोलते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है, मेनली व्हाइट फाइबर्स होता है, किसका, कोलेजन का बना हुआ, यानी कोलेजन का बना हुआ व्हाइट फाइबर्स होता है, इसलिए हमको उसको व्हाइट फाइब्रस टिश्यू बोलते हैं। इसके अलावा इसमें क्या होता है, फाइब्रोब्लास्ट, हिस्टियोसाइट्स, बेसोफिल्स और मास्ट सेल भी प्रेजेंट होता है। इसे क्या बोलते हैं हम, फाइब्रस टिश्यू बोलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट अगर बात करें, deprivated the strong to the tissue and form the ligament and the tendon, dura mater and the neural canal. और इसकी अगर प्रेजेंट की बात की जाए, अगर ये कहाँ कहाँ प्रेजेंट होता है, तो ये प्रेजेंट होता है ligament, tendons, dura mater and neural canal जो होती है वहां पे क्या प्रेजेंट होता है, ये फाइब्रस टिश्यू क्या होता है, प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट अगर बात करें, it function is connect the different tissue and the different part of the body to provide the mechanical protection against the stretch and pressure. यानी कि इसका मेन फंक्शन क्या होता है, स्ट्रेच और प्रेशर को रोकना। यानी कि स्ट्रेच और प्रेशर को रोकने का काम कौन करता है, फाइबर। यानी कि फाइबर होते हैं, आप लोगों को पता है फाइबर्स होंगे तो वो स्ट्रेच और प्रेशर को रोक सकेंगे। ठीक है, तो ये सर जैसे क्या होता है, रस्सी होती है, तो रस्सी भी एक तरह से फाइबर होती है। अब जैसे मान लीजिए हमने, आप लोगों को पता होगा खाट, आप लोगों ने देखना हो खाट, सभी लोगों ने देखा होगा जिस पे सोया जाता है, जिसे रस्सी का वो क्या किया जाता है, बनाया जाता है, खाट को रस्सी के द्वारा बनाया जाता है। अब वो ऐसे ही फाइब्रस टिश्यू क्या होता है, अरेंज हो जाता है। अब आप स्ट्रेच भी दें या कोई प्रेशर भी प्रोवाइड कराएं तो वो क्या होता है, जल्दी रप्चर नहीं होता है। इसी प्रकार खाट पे भी जो रस्सी से बनाया जाता है उस पर अगर सोते हैं या कुछ भी करते हैं तो उस पर कोई दिक्कत नहीं होती है। ठीक है, तो ये ऐसे ही हमारा फाइब्रस टिश्यू हमारी बॉडी में फैला हुआ होता है। नेक्स्ट अगर बात करें elastic tissue, they are mainly consist elastic fiber and present in the wall of the arteries and in the air tubes of respiratory tract and the some ligament. यानी they are mainly consist elastic fibre, ये क्या होता है, इलास्टिक फाइबर कंटेंट करते हैं। ये भी फाइबर कंटेंट करते हैं, लेकिन जो इनकी फाइबर्स में इलास्टिसिटी होती है वो थोड़ी ज़्यादा होती है in comparison to fibrous tissue. ठीक है, present in the wall of artery, जो कहाँ प्रेजेंट होता है, आर्टरी में प्रेजेंट होता है। आप लोगों को पता होगा कि आर्टरी में इलास्टिसिटी प्रॉपर्टी होना बहुत ज़्यादा ही ज़रूरी होता है, क्योंकि कहीं कहीं ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है तो उस समय इलास्टिक अगर प्रॉपर्टी नहीं हुई आर्टरीज के पास तो आर्टरीज क्या होगी, फट जाएंगी। इसलिए इसलिए उसमें इलास्टिक टिश्यू होना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। इसके अलावा air tube of the respiratory tract और सम लिगामेंट में पाया जाता है। कुछ लिगामेंट होता है जहाँ पे इलास्टिक टिश्यू पाया जाता है, और रिस्पिरेटरी में भी इलास्टिक टिश्यू का होना बहुत ज़्यादा ही ज़रूरी होता है, क्योंकि हमारा लंग्स होता है तो स्ट्रेच होता है, तो उसके लिए भी इलास्टिक होना बहुत ज़्यादा ही ज़रूरी होता है। नेक्स्ट अगर बात करें लिम्फोइड tissus क्या होता है। Lymphoid tissue contains the lymph lymph gland, lymphatic vessels and present in the small intestine, pharyngeal tonsil E T C. यानी कि lymphoid tissue contain the lymph, यानी कि जो लिम्फोइड टिश्यू होता है उसमें क्या मेनली होता है, लिम्फ होता है, ठीक है। इसके अलावा लिम्फेटिक वेसल प्रेजेंट होती है जो स्मॉल इंटेस्टाइन और फेरेंजियल टॉन्सिल में प्रेजेंट होता है। तो लिम्फोइड टिश्यू कहाँ प्रेजेंट होता है, तो बेसिकली प्रेजेंट होता है कहाँ पे, स्मॉल इंटेस्टाइन और फेरेंजियल टॉन्सिल में प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट अगर बात करें, they supply lymphocytes to the blood and provide the protection against bacterial infection. यानी कि ये सप्लाई लिम्फो जो लिम्फोइड टिश्यू होते हैं वो सप्लाई कराते हैं लिम्फोसाइट्स का, हमारे ब्लड में लिम्फोसाइट्स की सप्लाई कराते हैं और उसको प्रोवाइड करा एंड प्रोवाइड कराते हैं प्रोटेक्शन अगेंस्ट बैक्टीरियल इन्फेक्शन। और हमें क्या बैक्टीरियल इन्फेक्शन के अगेंस्ट हमें क्या प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराते हैं। ये हो गया लिम्फोइड tissus के बारे में। नेक्स्ट आता है reticular tissue. They are similar to the areolar tissue except lymphocyte cell present in the very large number of the form the bulk of the tissue. They are present in the spleen, liver, lymph gland, bone E T C. Reticular tissue ये भी सिमिलर होता है एरियोलर टिश्यू की तरह ही, जो हमारे हमने पहला पढ़ा था एरियोलर टिश्यू, उसी के लगभग सिमिलर होता है ये भी। बट इसमें क्या लिम्फोइड सेल्स जो होती है प्रेजेंट होती है वेरी लार्ज नंबर में, लेकिन इसमें क्या होता है लिम्फोइड जो सेल्स होती है वो बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में पाई जाती है। तो इसलिए ये भी क्या, अगर लिम्फोइड टिश्यू है तो ये हमारी इम्यूनिटी से रिलेटेड काम करता है, यानी कि रेटिकुलर टिश्यू, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें, they are the present in the spleen, liver, lymph gland, bones. और इसकी अगर लोकेशन की बात करें तो ये प्रेजेंट होता है स्प्लीन में, लीवर में, लिम्फ ग्लैंड और बोन्स में ये प्रेजेंट होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ तक हमने पढ़ लिया। पिछले लेक्चर में भी हमने इसी प्रकार tissus के बारे में डिस्कशन किया था, epithelial tissue. तो वो सारी चीज़ें और ये सारी चीज़ें जो भी हैं ये एक दूसरे के साथ लिंक है, क्योंकि epithelial tissue और connective tissue दोनों एक साथ ही जुड़े हुए होंगे। आप लोग को हमने बताया था कि जो epithelial tissue होता है वो बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर होता है और बेसमेंट मेम्ब्रेन के नीचे क्या होती है, connective tissue होता है। तो उस वही दोनों, अगर इन दोनों में अगर एक दूसरे में कम्युनिकेशन नहीं होगा तो ये कोई इसका फंक्शनिंग नहीं होगा, इसलिए दोनों का कम्युनिकेशन होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो पिछले लेक्चर में हमने इसको जाना था। आप लोगों को पिछले लेक्चर्स का जो लिंक है उसको आप लिंक है उसको डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया जाएगा, आप वहां से डायरेक्ट लिंक से पहले लेक्चर को देख सकते हैं। इसके अलावा इसका जो कंप्लीट नोट्स है इसमें आप लोगों को मैंने पहले लेक्चर में बताया था, हम इस पी पी टी में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आप लोगों को समझ में ना आ पा रहा हो उसे हमने कवर अप किया है। इसके अलावा इसका कंप्लीट नोट्स यानी कि इससे ज़्यादा थोड़ा है, कुछ पॉइंट एक्स्ट्रा भी हैं, उसे हमने अपने website Noteskarts dot com पे अपलोड कर दिया है। आप वहां से डायरेक्ट जाके पी डी एफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पी डी एफ की सहायता से पी डी एफ को पढ़ के और इस लेक्चर्स को पढ़ के एक साथ दोनों को अगर आप समन्वय करके पढ़ते हैं तो आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। देखिए, पढ़ने के लिए तो बहुत सारी चीज़ें हैं, पढ़ने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं। अगर आप टिश्यू पढ़ें तो शायद आप बहुत ज़्यादा समय तक पढ़ते ही रह जाएंगे, लेकिन आप लोगों को ध्यान रखना होगा आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग, क्योंकि सिलेबस में जितना टाइमिंग दे रखा है उसी हिसाब से आपको प्रिपेयर करना पड़ेगा। ठीक है, तो हमने कुछ इंपॉर्टेंट जो प्रीवियस क्वेश्चंस आए हुए हैं, एग्जाम के आए हुए हैं, तो उसके हिसाब से हमने जो कंटेंट है उसको हमने मेंशन कर रखा है। मेंशन करने के लिए बहुत सारी चीज़ें हम मेंशन कर सकते हैं, लेकिन जो चीज़ें ज़रूरी हैं अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग उस चीज़ को पहले हमने मेंशन कर लिया है। इसके अलावा जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें होंगी आप लोगों को उसको बता दिया जाएगा, आप लोगों को इसके बारे में भी बता दिया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हमने पढ़ ली। नेक्स्ट चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आगे कार्टिलेज के बारे में पढ़ते हैं। कार्टिलेज बेसिकली क्या होता है उसके बारे में हम बारे में cartilage is a connective tissue and elastic in nature. यहाँ पे इलास्टिक होगा, ठीक है, elastic in nature. It contains the large quantity of matrix. They are usually found at the joint between the bones. They are the covered by a membrane perichondrium. ठीक है, नेक्स्ट अगर कार्टिलेज की बात करें तो कार्टिलेज एक connective tissue होता है जो में क्या होता है, इलास्टिक नेचर होता है। इसका क्या होता है, इलास्टिक नेचर होता है। It contains the large quantity of the matrix, ये भी मैट्रिक्स को कंटेन करता है। और इसके अलावा ये कहाँ कहाँ पाया जाता है, तो ये ज्वाइंट बिटवीन the bones, यानी बोन्स के बीच में जो ज्वाइंट बना होता है उसको वहाँ पे पाया जाता है क्या, cartilage. They are covered by the membrane perichondrium. और ये जो मेम्ब्रेन कार्टिलेज जो होता है एक मेम्ब्रेन के थ्रू कवर्ड होता है, जिसे क्या बोलते हैं हम, पेरिकॉन्ड्रियम बोलते हैं। The the cartilage are the three types, three types के कार्टिलेज मेनली होते हैं। कौन कौन सा होता है, तो पहला होता है हाइलिन कार्टिलेज, दूसरा होता है फाइब्रो कार्टिलेज और तीसरा होता है इलास्टिक कार्टिलेज। ये थ्री टाइप से क्या होते हैं, कार्टिलेज होते हैं बेसिकली। नेक्स्ट अगर बात करते हैं बोन्स के बारे में, बोन्स क्या होती है, तो bones are the hardest connective tissue which consistent consistent the skeleton. यानी कि बोन्स क्या होता है, एक हार्ड मटेरियल होती है, इसमें इलास्टिसिटी नहीं होती है, समझिए ना के बराबर होती है elasticity. It contains the ground substance and bone cells. यह क्या होता है, इसमें ग्राउंड सबस्टेंस होता है और बोन सेल्स होती हैं। जो बोन सेल्स होती हैं, बोन सेल्स का मतलब बोन्स के फॉर्मेशन में हेल्प करती है। नेक्स्ट अगर बात करें calcium cell, calcium salts are present in the ground substance. और जो इसका ग्राउंड सबस्टेंस होता है उसमें क्या होता है, तो कैल्शियम साल्ट प्रेजेंट होता है इसके ग्राउंड सबस्टेंस में। Bone cells are three types, osteoblast, osteoclast और ओस्टियोसाइट। थ्री टाइप की सेल्स प्रेजेंट होती है, तो इसे आप जान चुके हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं ब्लड के बारे में। ब्लड बेसिकली क्या होता है और इसका रोल क्या होता है। Blood blood is a fluid connective tissue distributed in blood vessel and pumped by heart. यानी ब्लड एक फ्लूइड connective tissue होता है। फ्लूइड connective tissue के अगर बारे में आपको पूछा जाए तो कौन होता है, ब्लड होता है। Distributed in the blood vessel, जो कि ब्लड वेसल के थ्रू क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूट होता है और पंप किया जाता है हार्ट के थ्रू। नेक्स्ट पॉइंट अगर बात करें, The ground substances of the blood is watery fluid called plasma and various type of the cell are suspended in it. और इसमें क्या होता है, ये ग्राउंड सबस्टेंस जो होता है इसमें वाटरी फ्लूइड होता है और जो उसकी सेल होती है, इसमें क्या सेल कौन कौन सी पाई जाती है ब्लड में, तो आप लोगों को पता है आर बी सी, डब्ल्यू बी सी और प्लेटलेट्स पाई जाती है, ठीक है। तो वो क्या होती है वेरियस सेल, यानी कि उसमें सस्पेंडेड होता है। जो वाटरी फ्लूइड होता है हमारा, यानी कि प्लाज्मा होता है, उसमें थ्री यानी कि थ्री टाइप की सेल्स प्रेजेंट होती है, इरिथ्रोसाइट यानी कि आर बी सी, डब्ल्यू बी सी यानी कि ल्यूकोसाइट्स और ब्लड प्लेटलेट्स। थ्री टाइप की जो सेल्स होती है वो प्रेजेंट होती है हमारे ब्लड में। नेक्स्ट अगर बात करें leukocytes are various type, example neutrophils, acidophils, monocytes and lymphocyte, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें तो ल्यूकोसाइट में कौन कौन से आता है, तो neutrophils, acidophils, monocyte and lymphocytes भी आते हैं। Blood is helpful in transport of the gaseous, example O two and C O two, यानी ब्लड जो होता है वो हेल्पफुल होता है हमारे गैसियस एक्सचेंज के बारे में, यानी गैसियस एक्सचेंज ओ टू और सी ओ टू को जो गैसियस एक्सचेंज होता है उसमें क्या होता है, हेल्पफुल होता है। Transportation of nutritive substance and hormone E T C, और ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है न्यूट्रिएटिव जो सबस्टेंस और हार्मोन्स होते हैं उसको भी ट्रांसपोर्टेशन का काम कौन करता है, तो वो बेसिकली करता है ब्लड, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें लिम्फ, लिम्फ क्या होता है, Lymph is modified tissue containing ninety four percent water and six percent solid and only lymphocytes are present in the form of the cell. तो लिम्फ के अगर बारे में बात करें तो लिम्फ में नाइन्टी फोर परसेंट वाटर होता है and six percent solid and only lymphocytes are present in the form of the cell. तो नाइन्टी फोर परसेंट वाटर होता है, सिक्स परसेंट सॉलिड होता है और इसमें लिम्फोसाइट बहुत ही ज़्यादा होती है। नेक्स्ट अगर बात करें lymph is provided the protection against the infection, और जो हमारा लिम्फ जो होता है वो हमें इन्फेक्शन के अगेंस्ट प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराता है। तो ये सारी चीज़ें थी हमारे Connective tissues के बारे में। Connective tissue का डिवीजन हमने पढ़ लिया कि ये Connective tissues के डिवीजन क्या है उसके बारे में पढ़ लिया और उसके फंक्शन पढ़ लिया। इसके अलावा जो हमारा Connective tissue होता है उसमें क्या फाइबर्स पाए जाते हैं। अब डिफरेंट डिफरेंट टाइप के फाइबर्स होते हैं और उनका अरेंजमेंट भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का होता है, ठीक है। अगर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के tissus यानी कि फाइबर्स पाए जाते हैं और डिफरेंट डिफरेंट उनका अरेंजमेंट होता है, तो इस हिसाब से हम फाइब्रस टिश्यू को, Connective tissue को दो टाइप में और डिवाइड कर सकते हैं। तो पहला उसमें क्या होता है लूज Connective tissue, उसमें एक क्या होता है लूज Connective tissue होता है और दूसरा होता है डेंस Connective tissue. एक होता है इसमें लूज Connective tissue और एक होता है डेंस Connective tissue. तो पहले समझेंगे हम लूज Connective tissues क्या होते हैं। इसमें जो सेल्स और फाइबर्स होते हैं वो कैसे होते हैं, लूजली अरेंज होते हैं। यानी टिश्यू आप लोगों को पता है सेल्स का एग्रीगेशन होता है और वही सेल फाइबर सिक्रीट करती हैं। तो जो फाइबर और सेल का जो एग्रीगेशन होता है वो क्या होता है, लूजली अरेंज होता है, ठीक है। और सेमी फ्लूइड ग्राउंड सबस्टेंस में क्या होता है, प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो इसमें जो फाइबर्स और सेल्स का जो कम्युनिकेशन वो लूजली अरेंज होता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, लूज Connective tissues बोलते हैं। इसका एग्जाम्पल है मैक्रोफेजेस एंड मास्ट सेल भी प्रेजेंट होते हैं किसमें, लूज Connective tissues में। It is stored and the fat and mainly present in the beneath in the skin. और ये कहाँ प्रेजेंट होता है लूज Connective tissue, तो ये फैट को स्टोर भी करता है और स्किन के नीचे क्या होता है, प्रेजेंट होता है। इसके बाद अगर हम बात करें डेंस connective tissues क्या होता है, cells and fibres are compactly packed in this tissue, यानी कि सेल्स एंड फाइबर्स जो होते हैं वो कंपैक्टली पैक्ड होते हैं इन tissue में। और एग्जांपल इसका क्या है, tendons, join bone to muscle, muscle और बोन को ज्वाइन करने का काम कौन करता है, टेंडन करता है। इसी प्रकार लिगामेंट होता है, बोन से बोन का अटैचमेंट जो होता है वो किसके थ्रू होता है, लिगामेंट के थ्रू होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी हमारे connective tissues के बारे में, पूरा ये कंप्लीट डिस्कशन हमने कर लिया है। और आप लोग निश्चिंत रहिए क्योंकि ये सफिशियंट है हमारे डी फार्मा सिलेबस के अकॉर्डिंग। पढ़ने के लिए इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, आप पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो आप लिए आप लोगों के लिए सफिशियंट है उतना पहले कम से कम कवर कीजिए। उसके बाद जो आप लोगों के पास एक्स्ट्रा टाइम बचता है तो आप उसमें आगे स्टडी कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं पढ़ने के लिए, ठीक है। तो आज I hope आप सभी लोगों को आज का लेक्चर समझ में आया होगा। आप हमसे जुड़े रहने के लिए आप हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। और इसके अलावा हम नेक्स्ट टॉपिक हम कवर करेंगे, यानी कि थर्ड लेक्चर हमारा क्या होगा, मसल tissus के बारे में होगा। तो नेक्स्ट लेक्चर को देखने के लिए आप हमारे YouTube YouTube channel Noteskarts को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं, क्योंकि इसके जब जो सबसे पहले नोटिफिकेशन है आप लोगों को इसके पहुंच जाएगा, जिससे आप लोगों को यह आइडिया लग जाएगा कि हाँ ये थर्ड लेक्चर है, या उसका लेक्चर का बारे में भी आप लोगों को इसके आइडिया हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं मसल tissus के साथ। तो आज के लिए इतना ही। Thank you to all of you friends.